हेलो दोस्तों, मैंने एक बर्तन में ना कटोरी से एक कटोरी भर के मैंने घी लिया है। आप घी लीजिए चाहे तेल लीजिए, दोनों में बन सकता है। घर का तेल लीजिए, बस सनफ्लावर मत लेना, चाहे घी ले लेना। तो जो 200 ग्राम की कटोरी होते ना, उस कटोरी से एक कटोरी लीजिए। ग्राम में बोलूँ तो 200 ग्राम कटोरी से एक कटोरी मैंने यहाँ घी लिया है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे मैदा। और ये मिठाई कोई खाने के बाद भी नहीं बताएगा ना कि मैदा से बना है। तो जितना घी रहेगा ना उतना ही रहेगा, मैं ग्राम से बता रही हूँ मैदा। लेकिन घी और तेल में वज़न होती है, मैदा में नहीं होता है। तो घी कटोरी से लेना तो एक कटोरी मैदा लेना तो डेढ़ कटोरी, ग्राम से लेना तो दोनों दो दो सौ ग्राम लेना, ऐसा लेना है। और इसके बाद इसे अच्छे से भूनेंगे, ज़्यादा नहीं, तीन से चार मिनट, तीन से चार मिनट में अच्छे से भून के रेडी हो जाएगा। हमें इसे बेसन के जैसे नहीं भूनना है, लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट में ना बबल आने लगेंगे, तो ऐसे भून लीजिए। तो घर में कुछ भी ना हो, घी भी ना हो ना, आप तेल में बना लेना, आसानी से बन जाएगी और मिठाई फटाफट। लेकिन बनाएंगे ना तो बहुत अच्छी लगेगी, टेस्टी भी लगेगी, कोई नहीं बोलेगा कि मावा का नहीं है। इसके बाद मैं भून लूँगी। भूनने के बाद ना मैं इसे तीन से चार मिनट पहले अच्छे से भून लीजिए, फिर उसके बाद बताते इसे क्या करना। और ये मिठाई रूम टेम्परेचर पर आराम से चार से पाँच दिन रहेगा, फ्रिज में छः से सात दिन। इसके बाद इसे खाली कर देंगे एक बाउल में और इसी में बर्तन में चाशनी बना लूँगी। तो उसे मैंने एक बाउल में खाली कर दिया और बीच बीच में उसे चलाते रहिए। यहाँ मैं चाशनी के लिए शक्कर डाल दी हूँ। तो शक्कर मैंने डाला यहाँ पे उसी कटोरी से जिससे आप तेल चाहे घी लेंगे, एक कटोरी भर के उसी कटोरी से आपको लेना है। और शक्कर के आधा हमें पानी लेना है। जैसे एक कटोरी रहेगा आपकी शक्कर तो आधी कटोरी पानी रहेगी। और हमें एक तार की यहाँ चाशनी बनानी है। तो जब चिपचिपी हो जाए ना तो चेक करिए एक तार की, जब तार बनने लगे ना तभी गैस की फ्लेम एकदम लो रख दीजिए। तो देखिए मैं यहाँ चेक कर रही हूँ, लगभग मेरी एक तार की बनने पे आई है। तो जैसे एक तार पे बनने पे आते हैं ना, मैं यहाँ गैस की फ्लेम लो कर देती हूँ। तो शायद आपको तार नहीं दिखा, लेकिन तार आप देख लेना, एक तार की हमें चाहिए चाशनी। तो देखिए मैं फिर से एक बार एक तार की चेक करूँगी। तो एक तार की चाशनी देखना बहुत ज़रूरी। देखिए एक तार की चाशनी मोटी दिख रही है, ऐसी बनानी है। तो जैसे एक तार की हो, हम भुना हुआ जो मेरा मैदा था ना, मैदा डाल देंगे यहाँ पे। तो मैं मैदा डाल दी और बस इसे मिक्स करेंगे और मिक्स करके गैस बंद कर देंगे। याद रखें जैसे मिक्स हो जाएगा गैस बंद हो जाएगा, ज़्यादा नहीं, मुश्किल से 10 से 20 सेकेंड, मिनट नहीं बोल रही, 10 से 20 सेकेंड में इसे अच्छे से बस मिक्स हो गया, गैस बंद कर दीजिएगा, नहीं तो बहुत जल्दी गठान पकड़ लेगी। इसके बाद फिर मैं बंद गैस पे अच्छे से इसे मिक्स करूँगी। इसके बाद थोड़ी सी मावा की फ्लेवर देने के लिए मैं यहाँ डालूँगी मिल्क पाउडर। ग्राम से बोलूँ तो मैं 100 ग्राम डालूँगी, कटोरी से बोलूँ तो आधी कटोरी हम डालेंगे यहाँ पे मिल्क पाउडर। और मिल्क पाउडर डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। मिल्क पाउडर जब मिक्स हो जाए ना, इसके बाद ना आप थोड़ी देर के लिए एक मिनट से एक से दो मिनट के लिए गैस चला दीजिए। मिल्क पाउडर डालने के बाद एक से दो मिनट के लिए गैस चलाइए, याद रहे ज़्यादा नहीं।
और यहाँ मैंने वहाँ थोड़ी सी रोज़ एसेंस डाला है, क्योंकि इलायची पाउडर आपको डालना है तो डालिए, लेकिन इलायची पाउडर से क्या होता है ना कि थोड़ी सी कलर उसमें आ जाती है, तो इसलिए मैंने नहीं डाला। मेरे पास रोज़ एसेंस था तो मैंने डाल दिया, इलायची एसेंस भी था पर ख़त्म हो गया था तो मैंने नहीं डाला। आप यहाँ ना वन टी एस पी इलायची पाउडर डाल लें तो अच्छे से मिक्स हो गए, ज़्यादा नहीं, एक से दो मिनट में इसे मिक्स करूँगी। इसके बाद हम इसे प्लेट में ले लेंगे। आपको देख के लग रहा है कि ये मावा का नहीं है, ये मैदा का है मिठाई, तो एक बार ज़रूर बनाना। गैस मेरा बंद है। और इसके बाद जो भी एक्स्ट्रा घी हो ना आप साइड से निकाल सकते हैं। घी लीजिए चाहे तेल लीजिए, मार्केट वाले तो भाई तेल से बनाते हैं, हम घी से बता रहे हैं। नीचे मैं डाल दी हूँ पिस्ता स्लाइस, बादाम स्लाइस, नीचे डाल दीजिए चाहे ऊपर डाल दीजिए, मैंने नीचे ही डाल दिया है। पाँच मिनट पेपर लगा के टीन में सेट करके आप थाली में अच्छे से घी लगा लीजिए, नीचे थोड़ी सी डाल दीजिए पिस्ता बादाम स्लाइस करके, नहीं भी डालेंगे तब भी चलेगा। इसके ऊपर हम डालेंगे पूरी मैदा की फिलिंग, उसके बाद अच्छे से सेट कर देंगे और सेट करेंगे मात्र तीन से चार घंटे में अच्छे से सेट हो जाती है। तो पूरी मैं स्पैचुला से अच्छे से सेट कर दूंगी और तीन चार घंटे के बाद मैं इसे कट करके आपको दिखाऊंगी। और मेरे चैनल पे एक से एक आपको मिठाई नमकीन की वीडियो आने वाली है। आपको कौन सी नई मिठाई, कौन सी वीडियो सीखना है, कौन सी ऐसी नमकीन है जो आपको नहीं आता है, तो कमेंट करिएगा, मैं बताऊंगी। मैं एक से एक चूड़े की भी नमकीन लाऊंगी। और दिवाली की जितनी मैं क्लास देती हूँ बच्चों को, मैं अपने जितनी मैं क्लास सिखाती हूँ दिवाली क्लास, मैं सारी रेसिपी आपको ओरिजिनल सिखाने वाली हूँ। कमेंट करके बताना आपको क्या सीखना है। तो ये देखिए मेरी सेट हो गई तीन से चार घंटे बाद। तो मैं फिर पेपर से इसे निकाल लूँगी। निकालने के बाद हम कट करेंगे, तो फिर मैं कट करके आपको दिखाऊंगी कि कितनी अच्छी बर्फ़ी बन के रेडी हो गई है। तो चलिए हम इसे काटते हैं। तो काटने के लिए आप साफ नाइफ़ लीजिए और अच्छे से कट कर लीजिए। मेरा थोड़ा सा लेट हो गया था तो बहुत ज़्यादा सेट हो गया था, तीन चार घंटे बाद ही जैसे सेट हो जाता है ना, वैसे अब इसे कट कर लीजिएगा। ये हो गई आपकी बिना मावा बिना पनीर के घर में बन के घर के चीज़ों से मिठाई रेडी हो गई। एक बार इस तरीके से मिठाई बनाइए और कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी और ये बर्फ़ी आपको कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड, कल फिर मिलते हैं इसी टाइम पे नई रेसिपी नई वीडियो के साथ में। कमेंट करना नहीं भूलिएगा और प्लीज़ प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन नहीं दबाएंगे तो मेरी नई वीडियो नहीं आएगी, बेल बटन ज़रूर दबाइएगा।